दोस्तों, हमारा INS Vikrant जो कि इंडिजीनियसली बनाया गया भारत का पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है, वो अपने शी ट्रायल शुरू कर चुका है। जल्दी ही उसकी कमीशनिंग भारतीय नेवी के अंदर कर दी जाएंगी। लेकिन दोस्तों, इतना हुआ ही था कि भारत के अंदर एक और चर्चा शुरू हो चुकी है। जी हाँ, भारतीय नेवी के लिए तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर की। जी हाँ, जो कि इंडिजीनियसली बनाए जाने वाला सेकेंड एयरक्राफ्ट कैरियर होगा, इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर 2, जिसे कि मैंने I N S two point O का नाम दिया है। तो दोस्तों, ये चर्चा शुरू इसलिए हुई क्योंकि कोची शिपयार्ड की तरफ से ये कहा गया है कि अगर Indian Navy हमें फिर से कोई एयरक्राफ्ट कैरियर का ऑर्डर प्लेस करती है तो हम लोग अगले सात सालों में Indian Navy की अपेक्षा के अनुसार एक नया एयरक्राफ्ट कैरियर बनाकर उसे दे देंगे। इसके लिए हम पूरी तरह से सक्षम हैं। और दोस्तों, ये पॉसिबल है भी क्योंकि हम ऑलरेडी कई सारी चीज़ों की टेक्नोलॉजी हासिल कर चुके हैं, ऑलरेडी एक एयरक्राफ्ट कैरियर बना चुके हैं, काफ़ी एक्सपीरियंसड हैं हम लोग। तो अब हमें सेकेंड एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने में कोई विशेष दिक्कतें नहीं आने वाली है और ज़्यादा समय भी नहीं लगने वाला है। प्रोडक्शन लाइन भी हमारे पास तैयार है। तो अगर भारतीय नेवी कोई ऑर्डर प्लेस करती है तो वाकई में सात साल इनफ टाइम है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर समस्या यह है कि क्या Indian Navy अभी चाहती है? तो जी हाँ, चाहती भी है। दुनिया की कोई भी नेवी कितने भी एयरक्राफ्ट कैरियर आप उन्हें दे दीजिए, वो कभी मना नहीं करेंगी। वो क्यों मना करेंगी? आप अमेरिकन नेवी को ही देखिए, उनके पास ग्यारह एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं, जिसकी वजह से अमेरिकन नेवी का डोमिनेंस पूरी दुनिया के ऊपर है। साथ ही साथ हमारा जो सबसे बड़ा दुश्मन है चाइना, वो भी अपनी नेवी के अंदर नंबर्स लगातार बढ़ा रहा है। अगर उसे हमें काउंटर करना है तो हमें भी हमारे नंबर्स बढ़ाने होंगे। तो हर हाल में भारत को एक और एयरक्राफ्ट कैरियर की ज़रूरत है। एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए हमारे पास डेक बेस्ड फाइटर्स भी होंगे आने वाले समय में, जो सात साल में ये करियर बनकर तैयार होगा तब तक हम लोग डेक बेस का भी प्रोडक्शन शुरू कर चुके होंगे। तो हमें ज़्यादा कोई दिक्कतें जाने वाली नहीं है और हमें ज़रूरत तो है ही है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर समस्या ये है कि अभी हमारी नेवी फिलहाल आने वाले कुछ सालों तक केवल और केवल फोकस करने वाली है सबमरीन्स के ऊपर, जिसलिए अभी एयरक्राफ्ट कैरियर का कोई भी विचार नेवी ने नहीं किया है। यहाँ पर आपको कई सारी चीज़ों को देखना होता है, खासकर बजट, तो इसलिए इसका ऑर्डर प्लेस कर देना इतने आसानी से पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, आने वाले समय में इसके लिए विचार ज़रूर किया जाएगा और इसमें खैर ज़्यादा समय नहीं है। आने वाले दस से बारह सालों में डेफिनेटली हमारे पास एक और एयरक्राफ्ट कैरियर होगा, इस बात की गारंटी है। लेकिन दोस्तों, जब भी हमारी नेवी फैसला ले उसका स्वागत है, लेकिन जब भी फैसला ले तो वो किसी न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए ही ले। जी हाँ, क्योंकि इस तरह के कन्वेंशनल जो डीजल इलेक्ट्रिक एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, आने वाले समय में इनका कोई ज़्यादा महत्व नहीं रह जाएगा। तो I hope कि नेवी अपनी कंडीशन के हिसाब से, अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जल्दी कोई फैसला करे और जब भी फैसला करे किसी न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए ही करे। मेरा ऐसा मानना है। आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।